Hello everyone, my name is Trivesh and watching my YouTube channel. तीन महीने हो चुके हैं मुझे और मतलब ऑलमोस्ट तीन महीने हो चुके हैं। वैसे तो मैं काफ़ी टाइम से बना रहा हूँ, लेकिन तीन महीने से मैं कॉन्टीन्यूसली, सिर्फ एक दिन का गैप हुआ था, मैं वीडियोस बना रहा हूँ जिसमें मैं आपको subtitles की हेल्प से movies, web series, short films, इनके सबटाइटल की हेल्प से आपको इंग्लिश सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन एक सवाल है जो मैं चाहता हूँ कि आपके दिमाग में भी आए और आना भी चाहिए, और जो मेरे दिमाग में भी आया और मुझसे पूछा भी गया कि इन subtitles की हेल्प से आप इंग्लिश कैसे सीख सकते हो, ठीक है, मतलब कैसे वो चीज़ हमें हेल्प करेगी, कैसे हम बोल सकते हैं। सो ये वीडियो ना थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं इसमें बहुत डिटेल में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, और आप मेरा यकीन मानिए, आप वीडियो पूरी देखिए, आपको खुद समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। स्किप कर देंगे तो आपको बीच में समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए, एक चीज़ आप इमेजिन कीजिए, आप अ, सोचिए कि आप एक बुक पढ़ रहे हैं, आप कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, कोई नॉवल है, कुछ भी है, इंग्लिश की कोई आप बुक पढ़ रहे हैं, आपके सामने एक वर्ड आता है, फॉर एग्जाम्पल एलोप, ठीक है, ये वर्ड आया आपके सामने जिसका मतलब आपको नहीं पता, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप डिक्शनरी में देखोगे, आप गूगल करोगे उस वर्ड को और आप उसका मतलब निकाल लोगे। अब एलोप का मतलब आपको पता चल गया कि एलोप का मतलब होता है भाग जाना, किसी के साथ भाग जाना, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि इसका मतलब ये होता है। आपने फिर कंटिन्यू किया बुक पढ़ना, आप दो दूसरे पेज पर गए, आपको कोई और वर्ड मिला, आपने उसका मतलब देखा। आप तीसरे पेज पे गए, आपको एक और वर्ड मिला, आपने उसका मतलब देखा। फिर चौथे पेज पे, फोर्थ पेज पे आपको वो वर्ड फिर से मिलता है, ठीक है। तो आपको फोर्थ पेज पे वो वर्ड फिर से मिला और आपने सोचा कि मैंने इसका मतलब पढ़ा था लेकिन आपको याद नहीं आया। आपने दोबारा से उसको सर्च किया, आपको समझ में आया, अच्छा इसका मतलब तो अलोप का मतलब था कि भाग जाना, साथ भाग जाना, किसी के साथ भाग के शादी कर लेना, वो मतलब होता है इसका। फिर आप और कंटिन्यू पढ़ते गए, अगले पेज पे कोई और वर्ड मिला, उसका मतलब देखा। अब आठवें नौवें पेज पे जाके आपको फिर वो वर्ड मिला। सो अब यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि आपको उसका मतलब याद होगा, और अगर नहीं होगा सो यहाँ पे आप खुद उसका सेंस समझ जाओगे कि अगर एक लाइन आई है कि दे बोथ अलोप्ड, कि वो दोनों साथ भाग गए, तो आप वहाँ से भी रिलेट कर लोगे और आपको याद आ जाएगा। अब यहाँ पे एक वर्ड आपका पक्का हो गया। अब वो चीज़ आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे यूज़ करते हो, आप उसको अपनी, अपनी कन्वर्सेशन में लेकर आते हो, अपनी आ, किसी मैसेज में, डेली कन्वर्सेशन में आप उसको इंक्लूड करोगे तो आपका वो वर्ड हमेशा के लिए याद हो जाएगा। अगर आप उसको छोड़ दोगे, बुक आगे नहीं पढ़ोगे या उस वर्ड को यूज़ नहीं करोगे, सो आप पाँच छः दिन के बाद उस वर्ड को भूल जाओगे। सिंपल है। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है कि आप बुक पढ़ रहे हो, आपके सामने कोई वर्ड आया, आपने उसका मतलब देखा ही नहीं कि छोड़, आप सिर्फ पढ़ते चले गए। अब इस कंडीशन में आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। आप इतना पढ़ोगे कि वो वर्ड आपके सामने कम से कम पचास साठ बार आए, उतना पढ़ने के लिए आपको कम से कम 200-300 पेजेस पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। तब वो वर्ड आपके सामने 50-60 बार आएगा और आप उस चीज़ का रिलेट करके मतलब खुद समझ जाओगे, ठीक है। वहाँ पे आप उसको अगर याद भी ना करो, उसको उसका अगर आप मतलब देखो भी ना, सो एक ऐसी कंडीशन होती है कि अगर मैं एक वर्ड आपके सामने यूज़ कर, कर रहा हूँ बार बार, ठीक है, तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप उसका खुद मतलब निकाल लेते हो, ठीक है। इस तरह से मैंने भी काफ़ी सारे वर्ड सीखे हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल बताऊं तो क्रिब, मुझे क्रिब का मतलब नहीं पता था कि क्रिब का मतलब क्या होता है, लेकिन जब मैंने आपके लिए वीडियोस बनाई, ठीक है, सबटाइटल की हेल्प से, तो वहाँ पे खुद ही सेंस समझ में आ जाता है कि अगर कोई चिढ़ के बोल रहा है और वो दूसरा उसको बोल रहा है कि तुम क्रिब क्यों कर रहे हो, सिंपल समझ में आ गया कि क्रिब का मतलब चिढ़ना होता है। सो इस तरह से मतलब समझने के लिए आपको काफ़ी सारे पेजेस पढ़ने पड़ेंगे, तब वो वर्ड आपके सामने कई बार आएगा, तब आपको समझ में आएगा। दूसरा तरीका ये है जो कि बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, इतना टाइम शायद हमारे पास नहीं होगा। एक चीज़ ये हो गई जो मैंने आपको ब-, बताया, इस तरीके से आपका वर्ड मतलब, अ, वर्ड के जो मीनिंग्स है, जो आपके वोकैब है वो स्ट्रांग होगी। इसको मैं क्यों बता रहा हूँ ये भी मैं आगे समझाऊंगा। अब आती है मेरी दूसरी बात, आप जो भी लैंग्वेज बोलते हैं, मतलब हिंदी बोलते हैं, बंगाली बोलते हैं, आप जो भी लैंग्वेज बोलते हैं, आपको वो लैंग्वेज कैसे आई, आप ये चीज़ सोचिए ज़रा। आपको वो लैंग्वेज आई जब आप छोटे से थे, आप तब से उस लैंग्वेज को अपने चारों तरफ सुनते हुए आ रहे हैं, ठीक है। आपको आपकी मम्मी ने, बड़े भाई ने, पापा ने, सबने उस चीज़ के लिए बोला कि बेटा ऐसे बोलो, इस चीज़ को ऐसे बोलो, तब आपकी वहाँ पे जो टंग है, जो आपकी ज़ुबान है, वो उस चीज़ को बोलने के लिए, आ, मतलब तैयार हुई कि आप इस चीज़ को बोल सकते हो। इस तरह से धीरे धीरे 2-3 साल में आपको थोड़ा बोलना आया, आपने बोलना शुरू कर दिया, क्योंकि बच्चों का जो माइंड होता है वो इतना डेवलप नहीं होता है कि आप लॉजिकली उस चीज़ को समझ के बोल सको। लेकिन अब हम बड़े हो गए हैं तो बड़े होने के बाद हमें कॉन्सेप्ट समझना ईजी होता है, हम कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं, बेसिक्स उसके समझ सकते हैं, तब बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर एक बच्चे के आगे तो मैं ये बोल दूं कि ठीक है आप बोलो ही मत, आप सीधा बाद में लॉजिक समझना, आप हिंदी की जो ग्रामर है वो समझना फिर बोलना, वो उसके लिए बहुत मुश्किल होगा, ठीक है। लेकिन एक तरीका है कि आप 2-3 साल तक वो चीज़ सुनते हुए आ रहे हैं और तब आपने बोलनी शुरू करी, आप उस तरीके से सीख गए। तो इसमें टाइम बहुत लगा, ठीक है, टाइम बहुत लगा, एफर्ट्स बहुत लगे। तो मैंने ना फ़ैन ऑफ किया हुआ है, इसलिए शायद मुझे पसीने भी आ रहे हैं, क्योंकि, अ, अगर मैं फ़ैन ऑन करके वीडियो बनाता तो उसमें आवाज़ आती, ठीक है। तो अब आपको ये चीज़ समझ में आई। अब मैं आता हूँ हमारे मेन पॉइंट पे, सबटाइटल की हेल्प से इंग्लिश सीखने वाली बात पे। यहाँ पे क्या होता है, सबटाइटल्स आपके लिए एक चीज़ बहुत अच्छी चीज़ ये है कि आपको एक माहौल मिल जाता है। आपने अगर मान लीजिए 3 या 4 वीडियोस देखी 20-20 मिनट की, 15-15 मिनट की, ठीक है, सो आपको 2-2.5 घंटे का टाइम एक मिल जाता है कि आपने अपने आप को फुल्ली फोकस्ड किया हुआ है एक चीज़ के अंदर, जहाँ पे आपको के सामने कोई इंग्लिश बोल रहा है और फिर उसकी हिंदी बता रहा है, तो आप उस चीज़ को समझ सकते हो, ठीक है। एक तो ये चीज़ हो गई। अब मैंने इस चीज़ में क्या किया है, मैंने इस चीज़ में एक और चीज़ ऐड की है कि मैं आपको वहाँ पे हिंदी भी बोलता हूँ, इंग्लिश भी बोलता हूँ और साथ में उस चीज़ का जो लॉजिक है वो भी बता देता हूँ। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आपको मान लीजिए आपने एक चीज़ कोई सुनी, ठीक है, मैंने एक कोई कॉन्सेप्ट बताया, आपने वो कॉन्सेप्ट सुना, मैं, आपने मेरी कोई और वीडियो देखी, उसमें सेम कॉन्सेप्ट आया, आप अगर मेरी दो या तीन वीडियो लगातार देखोगे तो आप ये चीज़ नोटिस करोगे कि सेम दो या तीन चीज़ें हर वीडियो में आती हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट सेम आता है। तो जब आपके सामने वही कॉन्सेप्ट मैं बार बार बोलूँगा और मैं हर बार उस कॉन्सेप्ट को हर बार क्लियर करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने पहले क्लियर कर दिया मैं दोबारा नहीं बता रहा, मैं हर बार उसको क्लियर करता हूँ क्योंकि हो सकता है कोई नया बच्चा हो वो देख रहा हो, तो मैं हर बार उसको क्लियर करता हूँ। तो जब आप एक कॉन्सेप्ट को, एक पूरे सेंटेंस को, एक पूरे स्ट्रक्चर को आप तीन चार बार सुनोगे तो आपको वो समझ में आएगा और आप नोटिस करोगे कि कल को जब आप बोल रहे होगे इंग्लिश तो वो स्ट्रक्चर आपके अंदर से अपने आप आएगा, ठीक है, बिना जानबूझ के बोले, बिना सोचे वो अपने आप आएगा। तो आप ऐसे स्ट्रक्चर्स को या तो वीडियो आप बार बार देखिए तब आपको बहुत जल्दी क्लियर होगा, या फिर आपको जहां लगता है कि ये स्ट्रक्चर मेरे लिए बहुत अच्छा है, मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, मुझे समझ में आ गया, आप उसको लिख लीजिए। दिन में दो या तीन बार, जितनी बार आप कर सकते हैं, इंटेंशनली उसको यूज़ करिए। आप खुद नोटिस करोगे कि आपके स्ट्रक्चर्स भी इंप्रूव हो रहे हैं, आप उन सेंटेंसेस को बहुत ईजिली बोल पा रहे हैं, आप उसको चेंज भी कर पा रहे हैं, क्योंकि एक ही स्ट्रक्चर में आप अपने लिए भी बोल सकते हैं, किसी और के लिए भी बोल सकते हैं, किसी चीज़ के लिए भी बोल सकते हैं। तो मैं एग्जाम्पल्स की हेल्प से आपको वो भी बताता हूँ कि इसको अलग-अलग सिनेरियोज में कैसे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, आपके पास दो तरीके ये हो गए, या तो ऐसी आप वीडियोस देखो जिनमें सिर्फ हिंदी बोलते हैं और सिर्फ इंग्लिश बोलते हैं। ऐसे मैंने बहुत सारे चैनल्स देखे हैं जो सबटाइटल की हेल्प से प्रैक्टिस कराने के मोटिव से क्या करते हैं, वो सिर्फ हिंदी बोलेंगे दो बार और दो बार इंग्लिश बोल देंगे। अब इस चीज़ में क्या होता है, आपको ना बहुत सारी वीडियोस देखनी पड़ेंगी और बहुत टाइम लगेगा। मतलब आप 100-200 वीडियो देखोगे, आपको पूरा महीना दो महीना लग जाएगा, तब जाके आपको एक चीज़ समझ में आएगी। ऑन the other hand जहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। सो आप जब कॉन्सेप्ट समझोगे, सो दो या तीन बार में ही आपको वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा बिल्कुल, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ जितना हो सके उतना क्लियर आपको समझा सकूँ अलग अलग सिनेरियोज की हेल्प से। मेरे लिए ये चीज़ बहुत मुश्किल होती है कि अगर मेरे सामने एक सेंटेंस आया, मुझे हाथों हाथ तभी मुझे तभी वो चीज़ बोलनी होती है, ठीक है। तो मेरी अगर आप वीडियो देखोगे 20-25 मिनट की होती है और मेरे सामने जो कॉन्सेप्ट आता है मुझे तभी बिल्कुल उस चीज़ के ऊपर एक सेंटेंस बना के उसको अलग सिनेरियो में कैसे यूज़ करना है, मुझे वो चीज़ तभी बतानी होती है, ठीक है। मैं उसमें कट नहीं ले सकता, वो बिल्कुल रिकॉर्डिंग चलती रहती है मेरी, ठीक है। सो वहाँ पे वो चीज़ मेरे लिए मुश्किल होती है, लेकिन मैं अपना पूरा बेस्ट देता हूँ कि मैं आपको समझा सकूँ। सो जब आप इस तरीके से तीन चार बार उस कॉन्सेप्ट को समझते हैं, उस कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं, तो आपके लिए ईजी हो जाता है उसको याद करना और उसको यूज़ करना, ठीक है। सो आपको ये चीज़ करनी है, दो चीज़ आप ध्यान रखिए। सबसे पहली चीज़, आप जितनी हो सके आप उतनी वीडियो देखो मेरी, उसमें जो आपको यूज़, मतलब कि अगर आपको कोई सेंटेंस है, कोई स्ट्रक्चर है जो आपको अपने काम का लग रहा है, उसको आप लिख लो, उसको तीन चार बार दिन में यूज़ करो। इस तरह से तो आपकी बहुत जल्दी प्रैक्टिस हो जाएगी और बहुत जल्दी वो सेंटेंस स्ट्रक्चर्स आपके पक्के हो जाएंगे हार्डली एक या दो दिन में। अगर आप ये नहीं कर सकते हो तो आप वीडियो देख रहे हो, मैं वहाँ पे समझा रहा हूँ स्ट्रक्चर आपको बिल्कुल आराम से खोल के स्ट्रक्चर समझा रहा हूँ। आप तीन चार वीडियोस देखोगे, वो स्ट्रक्चर बार बार आएगा, तो आपकी दो या तीन दिन में एक स्ट्रक्चर, दो स्ट्रक्चर जो आपको समझ में आ रहे हैं वो आपके पक्के हो जाएंगे। अब वो आपके ऊपर है, आप उनको कितना यूज़ करते हो वो चीज़ आपके ऊपर है, प्रैक्टिस के ऊपर है कि आप कितना प्रैक्टिस करोगे तभी आपको याद होगा, ठीक है। तीसरा तरीका ये है कि जो बाकी लोग जो वीडियोस बना रहे हैं, जहाँ पे सिर्फ हिंदी बोल रहे हैं, इंग्लिश बोल रहे हैं, आप उनको महीनों तक, सालों तक देखते रहो तो आपको धीरे-धीरे समझ में आएगा थोड़ा बहुत। सो ये चीज़ आपके हाथ में है। मेरा काम है आपको समझाना, मेरा काम है आपको वो स्ट्रक्चर्स क्लियर करना, उनको यूज़ करना आपके ऊपर है। मैं आपके अंदर आके उनको यूज़ नहीं करा सकता, वो चीज़ आपके ऊपर है, आप उनको कितना यूज़ करोगे। आप जितना उनको यूज़ करोगे आपको उतना ही वो स्ट्रक्चर पक्के होंगे, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी स्पीकिंग स्किल, आपका प्रेजेंटेशन, वो सब इम्प्रूव होगा। तो ये चीज़ आपके ऊपर, ये चीज़ मेरे ऊपर नहीं है, मेरा काम है समझाना। अभी भी मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको कोई स्ट्रक्चर समझ में नहीं आया है, आपको कोई भी डाउट है, आप कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे मुझे पूछिए कि सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आई है, ठीक है। और मैं कोशिश करूँगा, मैं ये भी सोच रहा हूँ कि आपके लिए संडे टू संडे आपके क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो लेकर आऊँ, ठीक है, कि आप मुझसे एक संडे जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं वो आप मुझसे कमेंट में पूछिए। अगले संडे तक मैं उन कमेंट्स को तैयार कर लूँगा और मैं बैठूंगा, आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, जो आपके डाउट्स हैं उन सब के बारे में आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो ये भी तरीका है। काफ़ी चीज़ें मैंने सोची हुई हैं, धीरे धीरे ही वो सब कुछ होगा, ठीक है। अभी तक आपने सपोर्ट किया है उस चीज़ उस चीज़ के लिए मैं आपको thank you बोलता हूँ, और ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहिए। मैं भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको कितना अच्छे से समझा सकूँ। तो यही था आज के वीडियो के बारे में। I hope जो मेरी बात है वो आप तक पहुंची होगी, वो क्लियर हुई होगी। सो वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.